राम मंदिर निर्माण को लेकर के, ट्रस्ट को लेकर के उसकी पूरी रूपरेखा जो आगे आने वाले वक्त में दिखेगी, आज इस वक्त एक बैठक के जरिए तैयार की जा रही है। दिल्ली के अंदर के परासरन के घर पर यह बैठक है जिसमें वो तमाम लोग, तमाम सदस्य पहुंच रहे हैं। महंत नृत्य गोपाल दास, चंपत राय समेत कई लोग अभी बैठक में मौजूद हैं। माना यह जा रहा है कि ब-, राम मंदिर निर्माण के, के लिए शुभ घड़ी के बारे में चर्चा के बाद आज फैसला भी लिया जा सकता है। उत्तर प्रदेश के दो IAS अफसर, यूपी सरकार का एक अधिकारी प्रतिनिधित्व करेगा, जबकि ब-, एक अयोध्या से डीएम होंगे, एक केंद्र सरकार से एक प्रतिनिधित्व करने वाला अधिकारी भी इसमें शामिल होगा। तो राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ये अहम और महत्वपूर्ण बैठक, जिसमें निर्माण के साथ साथ में जो आगे की रूपरेखा होगी, कब से निर्माण किया जाना है, इसकी तारीख क्या होनी चाहिए। माना ऐसा भी जा रहा है कि रामनवमी के वक्त पर यह तारीख, आ, जो जिसकी घोषणा की जा सकती है, रामनवमी से शुरुआत राम मंदिर का के निर्माण का हो सकता है। और ऐसे में वो तमाम लोग जिनको बड़ी जिम्मेदारियां दी जाएंगी, जिसमें माना यह जा रहा है कि महंत नृत्य गोपाल दास को भी बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है, चंपत राय को भी इसमें बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। इस बैठक के बाद में क्या कुछ अनाउंसमेंट होना है वो हम आपको बताएंगे। हालांकि बा-, बैठक दिल्ली में जहां पर हो रही है, थोड़ी देर में वहां का भी रुख करेंगे अपने सहयोगी की तरफ जो कि हमारे साथ थे इस वक्त, वहां से जुड़ेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि, अ, इस बैठक को लेकर के न सिर्फ दिल्ली में, न सिर्फ अयोध्या के अंदर, बल्कि पूरे देश में एक तरीके से उत्साह है। और आज की इस बैठक में किस तौर पर रूपरेखा तैयार की जा रही है, उससे पहले आइए एक निगाह सिलसिलेवार तरीके से डालते हैं कि अब तक क्या कुछ हुआ है। ये देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने 9 नवंबर 2019 को ट्रस्ट बनाने का आदेश जारी किया था और 3 महीने का वक्त रखा था उस आदेश में कि केंद्र सरकार ट्रस्ट का निर्माण करे। साथ ही साथ में निर्देश इस बात का भी था कि केंद्र सरकार ने 5 फरवरी को ट्रस्ट का गठन किया, यानी कि वक्त खत्म होने के एक दिन पहले, 2 दिन पहले कैबिनेट की बैठक में स्वायत्त ट्रस्ट बनाने का प्रस्ताव पारित हुआ। पीएम मोदी ने संसद में ट्रस्ट का को लेकर के गठन की जानकारी भी दी और सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के मुताबिक ट्रस्ट गठन की बात कही। ट्रस्ट का कार्यालय ग्रेटर कैलाश में बनाया गया, दिल्ली के ग्रेटर कैलाश में। 15 सदस्यीय ये ट्रस्ट होगा, जिसकी जानकारी उस वक्त भी गृह मंत्री अमित शाह ने दी थी Twitter के जरिए। 9 स्थायी और 6 नॉमिनेटेड सदस्य इसमें होंगे। तो ये एक रूपरेखा इस ट्रस्ट की बोर्ड ऑफ ट्रस्टी द्वारा नामित दोनों सदस्य हिंदू धर्म से होंगे। केंद्र और राज्य सरकार IAS अधिकारी एक-एक नामित करेगी जो कि धर्म से हिंदू से होंगे। अयोध्या के जिलाधिकारी भी इसमें ट्रस्टी के तौर पर रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने जैसा निर्देश जारी किया था। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ये पहली और बहुत ही महत्वपूर्ण बैठक है।
राज्य सरकार की तरफ से अवनीश अवस्थी इसमें होंगे। अयोध्या के डीएम को पदेन ट्रस्ट में नामित करने की मंजूरी मिल चुकी है और अब मंदिर निर्माण की तारीख पर चर्चाएं इस वक्त चल रही है। महंत नृत्य गोपाल दास को मिल सकती है बड़ी जिम्मेदारी। तो R9TV पर आपको हमने कल तफसील से दिखाया था कि किस तौर पर बैठक की रूपरेखा और इस बैठक में क्या-क्या चीजें होने जा रही, मगर अब इस वक्त क्या चल रहा है, इस बैठक में कौन-कौन से लोग पहुंचे हैं, क्या कुछ फैसले लिए जा रहे हैं। हमारा सहयोगी जहां पर ये बैठक हो रही है उस घर के बाहर से हमारे साथ में सीधे जुड़ रहे हैं अमित दुबे। अमित, बैठक शुरू हो गई?
बिल्कुल, लगभग एक दर्जन लोग जो है वो बैठक में पहुंच चुके हैं और सबसे बड़ी चीज थी कि महंत नृत्य गोपाल दास को लेकर लगातार बात हो रही थी, तो यहाँ पे महंत नृत्य गोपाल दास और चंपत राय दो ऐसे शख्स थे जो कि पराशरन के ग्रेटर कैलाश स्थित घर पे सबसे पहले पहुंचे और उसके बाद एक के बाद एक आने का सिलसिला जारी हुआ। चाहे महंत धर्मदास की बात की जाए वो भी अंदर मौजूद है। अब से कुछ देर पहले अयोध्या के डीएम अनुज कुमार झा पहुंचे हैं। हालांकि अपर गृह सचिव अवनीश अवस्थी को भी इस बैठक में आना था, वो अब तक नहीं यहाँ पे पहुंचे हैं, क्योंकि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने यूपी के गृह मंत्रालय को नोडल एजेंसी के रूप में नियुक्त करने की बात कही थी और अवनीश अवस्थी जो है वो अपर गृह सचिव हैं, तो माना जा रहा है इस कमेटी में अपर गृह सचिव को भी शामिल किया जा सकता है।
जी
और इसके अलावा जो खासतौर पर स्थायी सदस्य हैं, चाहे वासुदेवानंद सरस्वती की बात करें, धीरेन्द्र की बात करें या अन्य लोग, कामेश्वर चौपाल की बात करें, अन्य लोगों की बात करें, सभी लोग लगभग यहाँ पे पहुंच चुके हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय से एक अधिकारी ज्ञानेश कुमार जो है वो अंदर मौजूद है। हालांकि ये भी खबरें आ रही हैं कि गृह मंत्रालय का कोई सचिव जो है वो कमेटी का सदस्य हो सकता है और ऐसे में न सिर्फ कमेटी पे यहाँ पे चर्चा होनी है बल्कि अन्य विषयों पे भी चर्चा होनी है।
जी अमित, जी अमित, आपकी बातचीत हुई होगी वहां पर जब लोग पहुंच रहे थे, इस ट्रस्ट के सदस्य वहां पर पहुंच रहे थे, आपकी बातचीत वहां पर हुई होगी।
और जिसमें
आ, क्या मान के चला जाए, राम मंदिर के निर्माण की तारीख की घोषणा भी आज इस बैठक के बाद हो सकती है और किन-किन बिंदुओं पर आज चर्चा हो रही है अंदर?
देखिए, पहली जो प्राथमिकता है वो खास तौर पे भूमि शिलान्यास की है और कि माना जा रहा है कि शायद रामनवमी जो नवरात्रि आएंगी तो रामनवमी सबसे अच्छा दिन है और उस दिन शिलान्यास किया जा सकता है। कई जो ट्रस्ट के सदस्य हैं उनकी राय है, हालांकि अंदर जब बैठक होगी तो इस पे ऑथेंटिक मोहर लगेगी कि आखिरकार शिलान्यास कब होना है। जहां तक मंदिर निर्माण की तारीख है उसमें थोड़ा वक्त जरूर लगेगा, क्योंकि सबसे बड़ी बात ना सिर्फ ट्रस्ट जो है किस तरह से पैसे का पैसे का किस तरह से मैनेज किए जाएंगे, किस तरह से चंदा लिया जाएगा, उसके लिए कौन सा ट्रस्ट होगा, क्या क्या उसके नियम।
जी अमित, जी अमित, माना यह जा रहा है कि नृत्य गोपाल दास को और चंपत राय को बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। किस किस्म की वहां पर कयास आ रही है या क्या कुछ कहा जा रहा है, जानकारी क्या है?
जी बिल्कुल, देखिए दोनों को कमेटी में नई जिम्मेदारी दी जाएगी और यही वजह जिसकी मैं बात कर रहा था कि जब बैठक शुरू हुई तो सबसे पहले दोनों, चाहे नृत्य गोपाल दास की बात करें या चंपत राय की बात करें, दोनों सबसे पहले पहुंचे और उसके बाद में अन्य लोगों के आने का सिलसिला यहाँ जारी हुआ। तो जाहिर तौर पर पहले से बुलाया गया है, यानी जो दो सदस्य और आने हैं, जो नामित सदस्य नॉमिनेशन होना, उन पर कहीं ना कहीं मोहर लगती दिख रही जिस जिस हिसाब से ये दोनों पहले पहुंचे हैं।
जी जी अमित जी अमित संक्षेप में जाना चाहेंगे।
और अब बैठक जो कि शुरू हो चुकी है तो धीरे धीरे डिसीजन आए।
जी जी रामलला की जो मूर्ति है वहां से अयोध्या में जिस जगह पर अभी है वहां से हटा करके दूसरी जगह रखी जाएगी जब तक कि राम मंदिर का निर्माण हो नहीं जाता है। इसके बारे में कोई जानकारी आ पा रही है?
जी बिल्कुल, देखिए ये सबसे बड़ा सवाल है कि रामलला की मूर्ति आखिर कहाँ रखी जाएगी, क्योंकि राम मंदिर का निर्माण होगा, पूरी जमीन को समतल कराया जाएगा, क्या उसी सुरक्षा व्यवस्था के तहत रामलला रहेंगे? इसे लेके आज यहाँ पे मंथन होना है। इसके लिए खुद अयोध्या डीएम जो है यहाँ पे आए हुए हैं। मेरे पीछे घर देखा जा सकता है कि के परासरन का, जहाँ पे जिस घर के अंदर जो है यहाँ पे बैठक चल रही है और मीडिया का भी एक बड़ा जमावड़ा जो है वो यहाँ पे देखा जा सकता है कि किस तरह से।
जी चलिए चलिए बहुत शुक्रिया अमित दुबे इन तमाम जानकारी के लिए।